आप लोग देख रहे हो कि मैंने लिप्स्टिक लगा लिया है पहले से तो इसका मतलब आज मैं अपने उपर कोई मेकप नहीं करने वाली हूँ अब लोग थमने और कैप्शन परके समझ गये होंगे तो आज मैं अपना सिस्टरिलो का करवाचोथ मेकप लोग करने वाली हूँ और अगर मेरा ये वीडियो आप लोग को अच्छा लगता है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कोमेंच रिया ज़रूर करना सिरम मैंने यहाँ पर गुड वाइब्स का रोजिप सिरम यूज किया है ये सिरम बहुत ही अच्छा ग्लो प्रोवाइट करेगा और जो मेकप है बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लेंड भी हो जाएगा नेक्स मैं यहाँ पर प्राइमर के लिए यूज कर रही हूँ इनसाइट का 3-in-1 जेल प्राइमर जो बहुत ही अच्छा एक प्राइमर है next मैं उसका brows set कर लूँगी मैंने यहाँ पे wet and wild का brow kit यूज किया है brows को set करने के लिए और brows के edges को clean निखाने के लिए मैंने यहाँ पे एक flood brush में Maybelline Fit Me का concealer लेके edges पे apply करके brows को एक अच्छा सा structure दे दिया है उसके बाद मैं उसे अच्छी तरीके से blend कर लूँगी next मैं उसके eyes के lid पे Maybelline का fit me concealer यूज कर रही हूँ in the shade light उसको अच्छी तरीके से blend कर लेने के बाद concealer के ऊपर थुरा सा powder से set कर लूँगी next मैं यहाँ पे beauty face का eyeshadow palette से यह nudish shade लेके as a transition shade उसके पूरे eye lid पे apply कर लूँगी next यह pink shade लेके eyes के crease line पे अच्छे से place करती रहूँगी next यह orange यह yellow shade लेके pink color के ऊपर place करके एक fluffy blending brush के help से उसे blend करती रहूँगी तक कोई harsh line ना दिखाई दे और color beautifully blend हो जाए next यह dark pink shade लेके eyes के outer view पे place करके crease line तक इसे अच्छी तरीके से color को develop करती रहूँगी और उसे blend करती रहूँगी तक कि color में एक depth आए उसके बाद मैं उसके eyes के mead lid को cut कर लूँगी concealer को मैं थोड़ा सा powder के help से set कर लूँगी नहीं तो जो eyeshadow है वो अच्छे से नहीं बैठेगा next मैं इस cut के ऊपर golden color का यह shimmery shade place कर लूँगी जो बहुत beautiful एक look देगा यह next मैं orange श्रीमरीश shade लेके उस golden shade के ऊपर place कर लूँगी क्योंकि उसका सारी का color orange color का था और जो बहुत beautiful एक finish दे रहा है next वो dark pink shade लेके मैं golden shade के साथ हलके से मिला लूँगी ताकि कोई harsh line ना दिखाई दे और color जो है बहुत बहुत प्यारा लेगी next मैं NYB का काजल से एक randomly liner draw कर लूँगी और उसे एक smudge brush के help से हलके से smudge कर लूँगी इसे eye makeup जो है बहुत प्यारा दिखेगा next मैं उसके water line पे काजल apply कर लिया है और काजल को हलके से मैं water line पे smudge कर लूँगी smudge करने से eye makeup जो है बहुत ज़ादा अच्छा लगता है और excess जो fall out हुआ है मैं उसे एक tissue के help से remove कर लूँगी next मैंने यहाँ पे मैं blend hypercal mascara यूज़ किया उसके आपर lower lashes पे next उसके face पे मैंने orange character यूज़ किया मैबलीन का 24 hour super stay foundation और उसका जो skin का texture है वो oily है और यह foundation उसके skin पे बहुत अच्छी तरीके से blend हो गया है तो अगर आपका oily, normal, dry, कोई भी आपका skin type हो आप लोग यह foundation यूज़ कर सकते हो उसके बाद मैं यहाँ पे मैबलीन का fit me concealer यूज़ कर रही हूँ उसके face को थोरा सा highlight दिखाने के लिए उसके face को हलका सा contour कर लोगी और मैंने यहाँ पे विटन वाइल का contour palette यूज़ किया है उसके face को और jawline और nose को contour करने के लिए यह जो contour palette है बहुत amazing और beautiful एक palette है मुझे बहुत बहुत ज़ादा पसंद है आप लोग इसे ज़रूर से try कर सकते हो एक बार उसके बाद मैंने यहाँ पे मेबलीन का fit me compact से उसके face को थोरा सा sit कर लिया है baking मैंने नहीं किया है उतना अच्छे से बस हलका साई powder से sit कर लिया है उसके बाद मैंने blusher के लिए यहाँ पे use किया है sugar का peachy pink blush जो काफी प्यारा एक shade है और natural एक dewy finish देता है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है यह blush इसके बाद मैं उसके face को highlight करने के लिए यहाँ पे huda beauty का 3D highlighter palette से एक pinkish highlighter यूज कर रही हूँ और बहुत ज़्यादा highlighter मैं apply नहीं करूंगी यह highlighter जो है बहुत ही pigmented है बहुत ही प्यारा glow-y finish देता है आप लोग देख सकते हों कि कितना ज्यादा glow कर रहा है थोड़ा सा application से ही उसके बाद मैं यहाँ पे huda beauty का pink color का एक blend lipstick यूज कर रही हूँ और guys यह first copy है original नहीं है उसके बाद मैं एक pink shade लेके उसके eyes के water line रहे का जल के नीचे place करके हलका सा blend कर दूँगे इससे eye makeup और भी अच्छा लगेगा false eyelashes के साथ मैंने उसका eye makeup look को complete कर दिया है और एक छोटा सा pink बिंदी और heavy earring so guys this is the final look I hope कि आप लोगो अच्छा लगा होगा so hi मेरा makeup complete हो गया और मुझे बहुत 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 ज्यादा अच्छा लगा है इसका makeup मतलब she has become a pro और please आप लोग जरूर से इसका channel subscribe कीजिए और उसका videos और और ज्यादा likes कीजिए videos में comment डालिए और उसको खूब सारा प्यार दीजिए बस इतना ही thank you so guys आज का video इतना ही मिलते नेक्स video में till then bye bye love you all take care और happy karvachot ladies god bless you all